गुड मॉर्निंग बच्चों। मैं अर्पिता कोतवाल, कक्षा दो। आज आपको लेसन नंबर चार, पार्ट चार, एक कविता है, इब्न बतूता। इसके बारे में पढ़ाने जा रही हूँ। बच्चों, ये एक हास्य कविता, हास्य यानी एक कॉमेडी कविता। और कॉमेडी आप लोग भी देखते हो, कॉमेडी शोज़ देखते हो बहुत सारे, जैसे कि तारक मेहता का उल्टा चश्मा और कपिल शो और पहले टॉम एंड जेरी कार्टून्स आते थे, फिर उसके बाद में आप छोटा भीम देखते हो और एक और हँसी का साधन है बच्चों, चुटकुले। चुटकुले सुनना, वो भी तो हम हँसते हैं ना चुटकुले सुनने के बाद में। और आपको पता है हंसना सेहत के लिए बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए हमेशा हँसते रहना चाहिए। तो ये कविता भी एक हँसी वाली कविता है, ठीक है? तो हम इसके बारे में पढ़ते हैं, ओके? तो चलो कविता शुरू करते हैं। इब्न बतूता पहन के जूता। एक व्यक्ति जो है इब्न बतूता जिनका नाम है, वो जूता पहनकर निकल पड़े तूफान में। तूफान में यानी जो धूल भरी मिट्टी भरी हवा होती है ना, उसको कहते हैं तूफान, ठीक है? तो इब्न बतूता नाम के जो व्यक्ति है वो जूता पहनकर और तूफान में निकल पड़े हैं। थोड़ी हवा नाक में घुस गई, थोड़ी घुस गई कान में। और इब्न बतूता जब तूफान में निकले हैं और जो धूल भरी हवा चल रही है वो थोड़ी उनके नाक में और थोड़ी उनके कान में घुस गई है। कभी नाक को कभी कान को मलते इब्न बतूता, कभी अपने नाक को और कभी अपने कान को मलते मलते यानी रगड़ते। जब नाक और कान में हवा घुसती तो हम भी अपने कान और नाक रगड़ते हैं ना, मसलते हैं ना, उसी तरीके से इब्न बतूता भी अपने कान और नाक दोनों रगड़ रहे थे। इसी बीच में निकल पड़ा उनके पैरों का जूता। और नाक और कान रगड़ते रगड़ते क्या हुआ, इस बीच में ही क्या हो गया, उनके पैरों का जो जूता था वो निकल गया। उड़ते उड़ते जूता उनका जा पहुंचा जापान में। और उड़ते उड़ते क्या हुआ, वो जूता हवा में उड़ रहा था और हवा में उड़ते उड़ते वो जूता कहाँ पहुंच गया, जापान में, बहुत दूर।
इब्न बतूता खड़े रह गए मोची की दुकान में। फिर क्या हुआ? जब जूता उनका जापान पहुंच गया, मतलब जूता उनके पैर से निकल गया, तो जो इब्न बतूता थे वो अब मोची की दुकान में। मोची यानी क्या होता है बच्चों? मोची यानी जूते चप्पल सिलने वाला, जूते चप्पल बनाने वाला, उसको कहते हैं मोची। तो इब्न बतूता के पैरों से जूता निकल गया। फिर जूता लेने के लिए वो कहाँ पहुँच गए? मोची की दुकान में। आई समझ में बच्चों पोयम? अच्छी लगी? Okay, thank you.